वो दिन बहुत ज्यादा मुश्किल के थे जब मैं student हुआ करता था। अ, मैं पढ़ाई अ, मैं पढ़ाई करता था, डेफिनेटली करता था, लेकिन अपने पापा मम्मी को दिखाने के लिए, क्योंकि मेरे पापा बोलते थे अच्छा नंबर लाना है, अच्छा नंबर लाना है, और मैं डर जाता था और बस पापा को दिखाने के लिए पढ़ता था। और जैसे ही पापा चले जाते थे वैसे ही टीवी में बैठ गया, खेलना चला गया, दोस्तों के साथ निकल गया, और पापा के आने से पहले फिर से घर पे घुस गया। ऐसी ही चलती थी मेरी student लाइफ। पता था पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, लेकिन मन ही नहीं लगता था। कोई बात नहीं, उल्टे सीधे काम करता था। उल्टे सीधे मतलब बाहर जाता था, खेलता था। नहीं, खेलना उल्टी सीधी बात नहीं है, बट अपने पढ़ाई को रिस्क में रख कर, अपने पढ़ाई को नहीं कर कर खेलने जाता था। पता नहीं क्यों करता था। फ्यूचर इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी अपने अपने प्रेजेंट को, उस समय जो प्रेजेंट था एज अ student, मैं उस पर फोकस नहीं करता था। फिर <laughs> एक लड़की से प्यार हो गया और लगा कि वो लड़की मेरे लाइफ की सब कुछ है। उसको टाइम दे दिया, उसको कॉल करता था रात में, वो भी कॉल करती थी। और जिस दिन वो कॉल नहीं करती थी, मेरा पूरा दिन सत्यानाश, टेंशन, क्यों कॉल नहीं कर रही है, क्यों कॉल नहीं कर रही है, क्यों कॉल नहीं कर रही है। और फिर जब मैं उसे कॉल करता था और उसकी कॉल बिजी आती थी, तो मुझे गुस्सा आता था कि मुझे फोन नहीं किया, किसी और को फोन कर दिया। ऐसी थी मेरी student लाइफ जब मैं क्लास इलेवन ट्वेल्व में था। You know, जो अपने सेहत को लेके बिल्कुल सोचता नहीं था, क्या सही है क्या गलत है। रात भर सोता नहीं था, जग जग के टीवी देखता था। कभी मेरे मेरी मेरी जो रिजल्ट है, कभी मैं फर्स्ट सेकंड थर्ड क्या, मैं कभी फर्स्ट से टेंथ तक भी नहीं आया। मेरी जो रैंकिंग थी वो आती थी seventeenth, eighteenth, nineteenth, twenty seventh भी जाता था। फिर ऐसे ही मैं बड़ा होता गया, बड़ा हो गया मैं। मैंने जैसे तैसे अपनी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर दी। फिर मैंने एमबीए भी किया। क्यों किया MBA? MBA masters in business administration, क्योंकि मुझे अच्छी नौकरी चाहिए थी।
अच्छा कॉलेज तो मिला नहीं, पढ़ा कहाँ कि अच्छा कॉलेज मिलेगा। फिर नौकरी में गया, फिर नौकरी जो मिला मिल गया एकदम। 2007 की बात है। मेरा ड्रीम था, पता है, पहली सैलरी अच्छी एटलीस्ट पच्चीस हजार तो होनी चाहिए, मगर मेरी पहली सैलरी थी साढ़े छह हजार रुपए। <laughs> दोस्तों मैं ये सब क्यों बोल रहा हूं आपको, अभी तक तो मैंने बताया भी नहीं कि मैं कौन हूं। ये सब मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी। जब पढ़ना था खेला कूदा, और जब मुझे एक अच्छा जॉब मिलना था तो मैं साढ़े छह हजार में सेटिस्फाइड हो गया। आप भी एक student हो, आप भी एक student हो, शायद क्लास स्कूल में हो या तो कॉलेज में हो, और या तो आपकी ग्रेजुएशन चल रही है या तो आप अपनी, अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो। मेरी एक ही क्वेश्चन है कि क्या आप अपने पढ़ाई के ऊपर दिमाग लगा रहे हो? अपने पापा मम्मी को प्रूफ करने के लिए नहीं, अपने लिए, ताकि आपकी जो सैलरी हो या आपकी जो इनकम हो वो आपके एक्सपेक्टेशन से नीचे ना हो, आपके एक्सपेक्टेशन से ऊपर हो। दोस्तों लाइफ अजीब नहीं है और लाइफ कंफ्यूजिंग नहीं है। लाइफ वो है जो हम लाइफ को बनाते हैं, और इसीलिए मैं आपका वेलकम करता हूं अपने लाइफ को बनाने के लिए। अब आप बोलोगे कि मैं कैसे आपको सलाह दे सकता हूं, क्योंकि ग्रेजुएशन तक तो जो भी हुआ वो वैसे ही हुआ, लेकिन उसके बाद जब मेरी आंखें खुली और मैंने देखा कि मैं क्या कर रहा हूं अपने लाइफ में, मेरे लाइफ को मैं कैसे मर्डर कर रहा हूं, तब जाके आंखें खुली। नहीं, पहले भी खुली थी आंखें, लेकिन अभी जो खुली, मतलब मैं अब 2007-8 की बात कर रहा हूं, तब जो आंखें खुली, मुझे समझ में आ गया कि सिर्फ आंखें खुलना सब कुछ नहीं है, एक नजरिया भी होना चाहिए। और ये नजरिया मिलता है NLP से। NLP, NLP का मतलब होता है neuro linguistic programming. And welcome to this program जिसका नाम है NLP for world class students. I don't know आपकी एज क्या है, आपकी एज पाँच साल से पंद्रह साल है या सोलह साल से पच्चीस साल है या पच्चीस से पैंतीस साल है या पैंतीस से पैंतालीस साल है, मुझे नहीं पता आपकी उम्र क्या है। लेकिन अगर आप कुछ सीख रहे हो यहाँ पे, इसका मतलब आप student हो। और अगर आप एक बेस्ट student हो, पता है बेस्ट student क्या होता है? जो अपने मेंटोर को बिलीव करे, अपने गुरु को बिलीव करे, वो होता है सही मायने में एक छात्र, एक student. सो, मैं आपको वेलकम करता हूं क्योंकि मैंने अपनी लाइफ को चेंज की। मैंने अपने लाइफ को साढ़े छह हजार की नौकरी से आज एक लेवल पे मैं लाया हूं। उस डीफोकस्ड इंसान से, एक डीफोकस जिसको पता नहीं लाइफ में क्या करना है, दिखाने के लिए पढ़ता था, आज उस लेवल से आज मैं इस लेवल में आया हूं जहां पे मुझे मुझे लगता है कि मैं अगर नहीं पढ़ूंगा तो मैं अपनी लाइफ को बना नहीं सकता। उस लेवल से इस लेवल में आ, आने में टाइम लग गया क्योंकि मैंने बहुत समय बर्बाद किया। लेकिन अब जो मैं यहां आया हूं, अब आगे बढ़ना है, अब पीछे नहीं हटना है। अब NLP जानने के बाद मुझे पता है कि ये जो दिमाग है ना, ये कुछ भी कर सकता है, ये मैजिकल है। मुझे लगता था कि हम सीखते हैं हमारे मम्मी पापा से, जरूर सीखते हैं, लेकिन हमें यह भी पता था कि मम्मी पापा की जो लेवल है हम उसके ऊपर नहीं जा सकते। ये गलत है। आज आपकी पे आपके पेरेंट्स जहां पे है आप उससे सौ गुना ऊपर जा सकते हो। और ये कोई कंपटीशन नहीं है अपने पेरेंट्स के साथ, you know, एक ऐसा कंपटीशन में जिसमें ये एक ऐसा कंपटीशन है जिसमें आपके पेरेंट्स आपसे हारना चाहेंगे, क्योंकि हर पेरेंट्स चाहता है कि मेरा जो बच्चा है ना वो मुझसे भी अच्छा जाए। तो तैयार हो इस प्रोग्राम के लिए जिसका नाम है NLP for world class student. और जो वर्ल्ड क्लास होता है वो वर्ल्ड क्लास लाइफस्टाइल को जीता है। तो आप अपने लाइफस्टाइल को you know world class बनाना चाहते हो कि नहीं? अगर आपका जवाब हाँ है तो welcome to this NLP neuro linguistic programming. दोस्तों एक चीज मैं आपसे डिस्कस करूंगा, अच्छे से देखिए। ये जो आप देख रहे हो ये है conscious mind and subconscious mind. और जो भी हम इस माइंड में सोचते हैं वो नीचे डायरेक्टली बॉडी पे असर करता है, और जैसे वो बॉडी पे असर करता है वो हमारे रिजल्ट में दिखता है। इसका मतलब है कि जो भी हम आज देख रहे हैं, आप मुझे सुन रहे हो, तो अभी आप अपने कॉन्शियस माइंड को यूज कर रहे हो। और जैसे ही आप कॉन्शियस माइंड में जो भी सुन रहे हो अभी अभी, उसको अगर आपने सीरियसली ले लिया तो जो भी आपके कॉन्शियस माइंड में है वो नीचे आ जाएगा सबकॉन्शियस माइंड में, और जैसे ही सबकॉन्शियस माइंड में आ जाएगा वो चला जाएगा बॉडी में, और जैसे ही आपकी बॉडी में आ गई वो चला जाएगा रिजल्ट में। इसका मतलब है कि जो आप हमेशा देखते हो, सुनते हो, अलर्ट होके, वो आपकी कॉन्शियस में ही रहता है। अभी भी जो मुझे आप सुन रहे हो ये आपकी कॉन्शियस दिमाग में है, इससे कुछ फायदा नहीं होगा। लेकिन जो भी आज हम इस न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग में सीखेंगे वो नीचे जाते रहेगा, मतलब सबकॉन्शियस माइंड में। जैसे ही चला जाता है सबकॉन्शियस माइंड में, वो दिखता है आपके लाइफ में। अगर पॉजिटिव जाएगा तो पॉजिटिव दिखेगा, अगर नेगेटिव जाएगा तो नेगेटिव दिखेगा। लेकिन अभी तो आप कॉन्शियस हो, अभी आपको पता है क्या सही है क्या गलत है। लेकिन क्या आपको पता है आपके सबकॉन्शियस माइंड में कुछ ऐसे नेगेटिव क्वालिटीज हैं जो आपको चेंज करनी चाहिए? सोचिए, आपको लगेगा कि मैंने कब घुसाया नेगेटिव, मैं तो हमेशा अच्छा सोचता हूं। वो तो आज आप अच्छा सोचते हो, लेकिन जब आप एक बच्चे थे तो क्या आपको इस बात की नॉलेज थी कि क्या सही है क्या गलत है? आपको मैं दिखाता हूं, मैं बोलूंगा नहीं, मैं आपको दिखाने वाला हूं। देखिए, ये conscious mind, subconscious mind, body and result. लेकिन जब आप एक बच्चे थे तो आपका दिमाग कुछ ऐसा था। नीचे देखिए, आपका सबकॉन्शियस माइंड एकदम खुला था क्योंकि आप अलर्ट नहीं थे, आपकी कॉन्शियस माइंड थी नहीं, आपको पता नहीं था कि क्या सही है क्या बुरा है। तो जो भी आपके दिमाग में आया वो डायरेक्टली आपके सबकॉन्शियस में गया, और जैसे ही आपकी सबकॉन्शियस में वो गई, वो आपके बॉडी में दिखी, आपके रिजल्ट में दिखा। वेरी सिंपल। तो दोस्तों, ये NLP से हम दो चीजें करेंगे, अच्छी चीजों को सबकॉन्शियस में डालेंगे और जो सबकॉन्शियस में जो ऑलरेडी नेगेटिव है उससे सबकॉन्शियस से निकाल के बाहर फेंकेंगे, ताकि जो भी रहेगा सबकॉन्शियस में वो चेंज करेगी अपनी लाइफ। तैयार हो आप इस जर्नी के लिए? हम सीखेंगे NLP के जरिए आप अपने लाइफ को कैसे चेंज करोगे। सो NLP क्या है? NLP का जो पहला है एन, इसका मतलब है न्यूरो। न्यूरो तो न्यूरो क्या है? न्यूरो का मतलब होता है nervous system through which experience is received and processed through five senses. जी हाँ दोस्तों, न्यूरो का मतलब है कि जो भी हम अभी सुन रहे हैं, देख रहे हैं, फील कर रहे हैं अपने हाथों से, आंखों से, नोज, टंग, कानों से, जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रहा है हमारे दिमाग में स्टोर हो रहा है। इसे न्यूरो कहा जाता है। एंड व्हाट इज प्रोग्रामिंग? मैं बताता हूं प्रोग्रामिंग क्या है। प्रोग्रामिंग का मतलब है, उससे पहले what is linguistic? Of course neuro linguistic. Linguistic का मतलब होता है language and non-verbal communication system through which neural representations are coded, ordered and given meaning. इसका मतलब है कि जो भी हम बाहर से ले रहे हैं, अंदर में घुसा रहे हैं, अंदर में पॉजिटिवली घुसा रहे हैं कि नेगेटिवली घुसा रहे हैं, मतलब अंदर में मतलब अपने दिमाग में पॉजिटिव कोडिंग कर रहे हैं कि नेगेटिव कोडिंग कर रहे हैं, इस बात को जानना जरूरी है, राइट? अगर पॉजिटिव कोडिंग कर रही है तो आपके बॉडी में, आपके रिजल्ट में, आपके लाइफ में वो दिखेगा, और अगर आप नेगेटिव कोडिंग कर रहे हैं तो वो भी आपके लाइफ में दिखेगा। मैं एक स्ट्रेट कट बात आपसे कर रहा हूं, आई डोंट नो आप अभी लाइफ के किस लेवल में हो, बट एक क्वेश्चन है, क्या आप खुश हो? क्या आपको लगता है कि आप लकी हो? क्या आपको लगता है कि आपकी लाइफ अमेजिंग चल रही है? क्या आपको ऐसा लगता है? अगर हाँ, मतलब अच्छा कोडिंग है। और अगर आपको लगता है कि ना, तो इसका मतलब है कि कुछ कोडिंग है जो गलत है और उस कोडिंग को हमें प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा। अगर अच्छा है तो उसको भी कोडिंग करके देखेंगे कि जो आपको लग रहा है अच्छा है वो सच में अच्छा है कि नहीं, और स्पेशली जो नेगेटिव कोडिंग किया हुआ है उसको पॉजिटिवली कन्वर्ट करेंगे। तो इसी को बोला जाता है प्रोग्रामिंग, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग। अपने दिमाग की पॉजिटिव एंड नेगेटिव भाषा को प्रोग्राम करना, मतलब अगर गलत है तो सही करना और सही को और थोड़ा सही करना। So guys, this is called programming, the ability to organize our communication and neurological system to achieve specific desired goals and result. In short, NLP change करेगी आपकी पूरी लाइफ। कोई भी प्रॉब्लम हो, इनकम की प्रॉब्लम हो, पढ़ाई की प्रॉब्लम हो, रिजल्ट की प्रॉब्लम हो, रिलेशनशिप की प्रॉब्लम हो, लक फैक्टर काम नहीं करता। आपको लगता है आप काफी अनलकी हो, पैसे रहते नहीं है, आपको लगता है कि जो आप सोचते हो आपको मिलता नहीं है, आपको शांति नहीं मिलती, आपको गुस्सा बहुत जल्दी आता है, आपकी सेहत सही नहीं है, चुटकियों में आपकी सेहत बदल जाती है, वेदर चेंज होता है तो आपकी आपकी शरीर चेंज हो जाती है नेगेटिवली। मतलब इन शॉर्ट कोई भी प्रॉब्लम आपके लाइफ में है, आपके पापा मम्मी से आपकी बनती नहीं है, अगर शादी हो गई तो आपकी बीवी से नहीं बनती है या आपके हस्बैंड से नहीं बनती है, कुछ भी रीजन हो, NLP करेगी चेंज, चेंज नहीं करेगी, आपके लाइफ को ब्यूटिफाई करेगी, बदल देगी। तैयार हो आप इसके लिए? हमने बनाया है NLP for world class student. अगर लाइफ को चेंज करना है तो फिर से student लेवल में जाना पड़ेगा और लाइफ को चेंज करना पड़ेगा। और ऑलरेडी अगर आप student हो, यही टाइम है यार, सही टाइम है, अभी चेंज करो। <coughs> सॉरी, अभी मुझे लगता है काश मैं रिवाइंड बटन दबाता और अपने स्कूल लाइफ में चला जाता, फिर कॉलेज लाइफ में चला जाता, तो ऐसी बहुत चीजें हैं जो मैं चेंज करता, लेकिन कर नहीं सकता, इसलिए अब से चेंज कर रहा हूं। लेकिन अगर आप ऑलरेडी कॉलेज स्कूल में हो, यही राइट टाइम है। तो दोस्तों हम बना रहे हैं थर्टी वीडियोस, तो आप देख सकते हो डे नंबर वन चल रहा है ये। ऐसे ही हम बनाएंगे day two, day three, day four, और इसको हर दिन देखिए, हर दिन विदाउट फेल, ताकि चेंज भी आपको हर दिन दिखे आपके लाइफ में। आज हमने कुछ नहीं सीखा, आज बस देखा कि और जाना कि लाइफ में क्यों अच्छा होता है, क्यों बुरा होता है। सब कुछ प्रोग्रामिंग है। अगर गलत प्रोग्रामिंग है तो गलत हो रहा है, नेगेटिव प्रोग्रामिंग है तो नेगेटिव हो रहा है। ईगो मत रखो कि नहीं मेरा तो नेगेटिव प्रोग्रामिंग नहीं है। अगर लाइफ में नेगेटिव है मतलब प्रोग्रामिंग नेगेटिव है। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरा प्रॉब्लम नहीं है, मैं तो खुश हूं, मुझे दूसरों से प्रॉब्लम है, दूसरे का लाइफ उसका लाइफ है, उसका प्रॉब्लम आपको इफेक्ट नहीं कर सकता। वो ट्राई कर सकता है लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होगा अगर आपकी प्रोग्रामिंग सही है। सो फिर जाके हम खुद में ही आ रहे हैं। स्टॉप ब्लेम करो। अगर लाइफ चेंज करना है तो ब्लेम करो, ब्लेम मत करो। अगर लाइफ चेंज करनी है तो ब्लेम मत करो, और अगर ब्लेम करनी है तो ये NLP आपके लिए नहीं है। ये NLP है आपके लाइफ को ब्यूटीफाई करने के लिए, टॉप लेवल में ले जाने के लिए। ब्लेम करना बंद। ट्राई तो कर सकते हैं ना, लेट्स ट्राई दिस। हम आपसे मिलेंगे डे नंबर क्या आ गया टू में। आज के लिए इतना ही रखते हैं। मैं सच में आपका फीडबैक जानना चाहूंगा कि आज का सेशन कैसा था। आपको ये लिंक जिस ग्रुप में मिला है, इस ग्रुप में अपना कमेंट जरूर करें, और अगर कोई क्वेश्चन है तो वो भी करें, मैं आपका आंसर जरूर दूंगा। Thank you, thank you very much. फिर मिलेंगे, कहाँ गया, डे नंबर टू में। खुदा हाफिज, थैंक यू। फिर मिलेंगे डे नंबर टू में। Thank you.